हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आज एक फिर से एक नया रूट पढ़ रहे हैं एंटी, जिसका मतलब है बिफोर। ठीक है, कई बार आप किसी से मिलने जाते हो किसी के ऑफिस में, तो आप देखते हो कि आप जिस ऑफिस में मिलने जा रहे हो उससे पहले एक छोटा चैम्बर होता है, फिर एक बड़ा चैम्बर होता है। कभी आपने सोचा है कि उस छोटे वाले ऑफिस को या छोटे चैम्बर को क्या कहते हैं? अगर आपको पता है तो आप कमेंट कर देना, और नहीं पता है तो ये वीडियो में आज मैं बताने वाली हूँ। ठीक है, दूसरा एंटीनेटल आपने सुना होगा, एंटीनेटल, एंटीनेटल एंड एंटी नप्शल में क्या डिफरेंस है? फटाफट से कमेंट करके बता दो अगर पता है तो। ठीक है, एंटीनेटल और एंटी नप्शल में क्या डिफरेंस है? इंपॉर्टेंट वर्ड है, नया वर्ड है एंटी नप्शल, न्यूबाइल इससे रिलेटेड होता है, ये भी आता है एग्जाम में। ठीक है, ये आज हम आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं। आपको पता है तो आपको कमेंट करना है, नहीं पता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आज की क्लास में हम डिस्कस कर लेंगे। पहले जो क्लासेस हो चुकी है वो सारी आप देख रहे होंगे आई होप, और आपको कंटिन्यू देखते रहना है। धीरे धीरे करके आपका वो लेवल आ जाएगा कि vocab आप किसी भी एग्जाम की vocab में आप नहीं रुकोगे। ठीक है, क्वेश्चन देखा, सॉल्व। डेली, डेली नहीं सॉरी, एवरी सैटरडे 11 बजे मेरी लाइव क्लास होती है NEON CLASSES पे, यूट्यूब चैनल पे, आपको ज़रूर अटेंड करनी है। उसमें मैं जो आपकी AVATAR बुक है इसको कंप्लीट पढ़ा रही हूँ। फर्स्ट पेज से मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया है, दो क्लासेस हो चुकी है, थर्ड क्लास इसी सैटरडे को है, सबको आना है। ठीक है, और ये जो क्लासेस यहाँ डेली अपलोड हो रही है, इनकी प्लेलिस्ट है, बहुत ही छोटी-छोटी क्लासेस होती है, टू एक्स पे आप देखोगे तो भी आप कंप्लीट कर लोगे, तो ये भी आपको देखने हैं। AVATAR जिसके पास है वो जो मैं ये पढ़ाती हूँ उसको मैं जो भी एक्स्ट्रा लिखा रही हूँ वो आप बुक में नोट कर लेना। जिसके पास AVATAR नहीं है तो उसके लिए मैं ये जो क्लास लेती हूँ, इस क्लास की जो एनोटेड पीडीएफ है वो NEON CLASSES के टेलीग्राम चैनल पे डेली अपलोड होती है, तो आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, और बुक अगर आपने कहीं से खरीदी है अमेजन फ्लिपकार्ट से, तो वहां आपको 5 स्टार रेटिंग देनी है और बहुत ही अच्छा सा रिव्यू लिखना है मेरे बच्चे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। एंसेस्टर, एंसेस्टर में रूट है एंटे मतलब बिफोर, सीड माने टू गो, यानी जो पहले पहले चले गए, जो पूर्वज है हमारे, जो हमारे पूर्वज हैं, ठीक है, उनको क्या बोलेंगे? Ancestor. A person from whom one is descendant, जिससे आगे से आगे जो जनरेशन है वो चली है, वो जो पर्सन है, वो जो पूर्वज है, उसको क्या बोलेंगे? एंसेस्टर। सिनोनिम हो गया फोरबियर, फोरफादर, प्रीडिसेसर। प्री भी क्या होता है? बिफोर। क्लियर? एंटोनिम हो जाएगा डिसेंडेंट, बहुत बार आता है ये, जीडी 2022 में भी आया डिसेंडेंट, वंशज। डिसेंडेंट क्या हो जाते हैं? वंशज।
नेक्स्ट एंसेस्ट्री, ये आपका ये उस पर्सन के लिए आता है और उस जनरेशन, ऑल पास्ट जनरेशन के लिए आता है एंसेस्ट्री, ठीक है। जैसे हम दोनों एक कॉमन एंसेस्ट्री शेयर कर रहे हैं, मतलब पहले से हमारे पूर्वज, आगे भी कोई पीढ़ी हो, दो पाँच साल पहले की पीढ़ी में हमारा, हमारे पूर्वज सेम थे, ठीक है, तो वो क्या हो जाता है उसके लिए collocation share a common ancestry, sharing a common ancestry, family tree, lineage, genealogy, ठीक है। नेक्स्ट आता है एंशियंट। एंशियंट क्या होता है? पहले का, प्राचीन, पुराना, प्राचीन, एंशियंट मॉन्यूमेंट्स, एंशियंट ग्रीस, ठीक है। एंशियंट क्या होता है? पुराना, प्राचीन, बिलोंगिंग टू लॉन्ग पास्ट, जो पहले पास्ट से बिलोंग कर रहा है, that is ancient. SSC MTS 2016। Antiquated, anti भी क्या होता है? Old, bygone, time worn, antique, archaic, ये CHSL 2014 16 में आया हुआ है, ठीक है। आर्क का मतलब भी क्या होता है? चीफ, फर्स्ट। एंटोनिम हो गया मॉडर्न, ये SSC स्टेनो में आया हुआ है 2017। नेक्स्ट एंटी मेरिडियम, आपने सुना होगा एएम और पीएम, है ना। तो दोपहर से पहले हम बोलते हैं seven A M, eight A M, nine, ten, eleven, क्या होता है ए एम। बारह बजे के बाद क्या स्टार्ट होता है? पी एम, ठीक है। One P M, two, three, four, five, six, seven, क्या आ गया? पी एम। तो एंटे मतलब before, before noon ante meridiem, post noon post meridiem, clear. Next ante mortem, mort, mort मैंने पहले भी बताया आपको, मोर्ट का मतलब होता है डेड, ठीक है। जैसे कि मैन इज मोर्टल, इंसान क्या है? नश्वर है, मोर्टल जो मरेगा। गॉड इज इमोर्टल, भगवान अमर है। गॉड इज इमोर्टल, इम मतलब नॉट, मोर्टल, इमोर्टल, अमर, ठीक है। तो अकरिंग और परफॉर्म्ड बिफोर डेथ, डेथ से पहले का, डेथ से पहले जो हो रहा है, मृत्यु से पहले, एंटी मॉर्टम। पोस्टमार्टम सुना है? सुना है, वही उसी का अपोजिट है ये एंटी मॉर्टम। पोस्टमार्टम क्या होता है? मरने के बाद, ये मरने से पहले, ठीक है। मोर्चरी क्या होता है? मोर्चरी मुर्दा घर, जहां पर डेड पीपल को रखा जाता है, मुर्दाओं को रखा जाता है, वो मोर्चरी है, ठीक है, मॉर्टेलिटी रेट क्या होता है? मृत्यु दर। तो मोट जहां आएगा किसके लिए आएगा? डेड के लिए। ठीक है, नेक्स्ट एंटीबेलम। एंटी मतलब before, bellum means war, bellicose, belligerent, post bellum. Bell किसके लिए आता है? वॉर के लिए। ठीक है, झड़ाकू, झगड़ालू, लड़ाकू परिवर्ती, बेलीकोज। ठीक है, बेलीजरेंट, दोनों में क्या है? बेल माने वॉर, रिबेल, रिबेल मतलब विद्रोही। तो अकरिंग और एग्जिस्टिंग बिफोर अ वॉर। ठीक है, ये एंटीबेलम हो गया, post bellum after a war. ठीक है, नेक्स्ट, हाँ, एंटीसीड, सीड माने टू गो, जो पहले आता है रैंक में, टाइम में, ऑर्डर में, दैट इज एंटीसीड। एंटी मतलब पहले, सीड माने टू गो, सिनोनिम हो गया प्रीसीड। क्लियर? नेक्स्ट एंटीसीडेंट, ये वर्ब है और ये है noun. Antecedent, a thing or an event that exists or comes before another and may have influenced it. क्या हो गया? एंटीसीडेंट। स्पेलिंग में भी आया है सीपीओ में 2015 में। रूट वर्ड से जो पढ़ते हैं उनके लिए स्पेलिंग भी आसान हो जाती है। एंटी ये बिफोर हो गया, ये सी टू को, और ई एन टी किसके लिए आता है? जनरली नाउन बनाने के लिए। नेक्स्ट एंटी एंटीसेसर, ठीक है, antecessor one who goes before, O R और ई आर। ओ आर और ई आर क्या होते हैं जनरली? डूअर, टीचर, डॉक्टर, क्या होते हैं? डूअर। नेक्स्ट एंटी चैम्बर, ये आ गया वो वर्ड जिसकी आपको तलाश थी, जो हमने पूछा था क्लास शुरू होने से पहले। ठीक है, a room leading into a larger और मोर इंपॉर्टेंट रूम। कुछ लोग बहुत इंपॉर्टेंट लोग होते हैं, वो अपना रूम बड़ा सा रखते हैं, उससे पहले एक छोटा रूम होता है, उस रूम में एंटर करने से पहले वाला रूम, उसको क्या बोलते हैं? एंटी चैम्बर, यानी बिफोर चैम्बर, चैम्बर से पहले का रूम क्या हो गया? Ante chamber. Ante room, vestibule, lobby, foyer, GD 2018 में आया हुआ है। मजा आया? आपका यही आंसर था क्या? कमेंट करके बता देना। Next ante date, ante before date मतलब पहले, डेट से पहले। ठीक है, pre date, precede, pre exist, to have existed और हैपेंड बिफोर अनदर थिंग, किसी चीज से पहले घटित हो जाना। एंटोनिम हो जाएगा follow, come after. Next anti diluvian, एंटी डाइल्यूवियन क्या होता है? देखो डाइल्यूवियम होता है फ्लड। बाइबल में एक ऐसी बाढ़ का जिक्र है, ठीक है, एक बाढ़ आई थी जब जितने भी लोग थे वो सारे उस बाढ़ में बह गए थे, फिर एक एक पेयर बचा। नोहाज आर्क अगर आपने स्टोरी सुनी हो तो उसमें भी आता है कि फिर सभी जो जितने भी तरह के एनिमल्स थे उनके एक एक पेयर को नाव में बिठाकर बाढ़ को पार करवाया गया, ठीक है। तो जो उस मतलब वो बाढ़ बहुत पहले की बात है, उससे भी पहले की कोई बात है, यानी वेरी ओल्ड फैशन और of belonging to the time before the biblical flood. Biblical flood से भी पहले, यानी बहुत पुराना, बहुत पुराना प्री हिस्टोरिक क्या हो जाएगा? Antediluvian. क्लियर? नेक्स्ट वर्ड आता है जो हमने अभी आपसे पूछा था, एंटीनेटल और एंटी नप्शल में क्या डिफरेंस है? एंटीनेटल और एंटी नप्शल। देखो नेट का मतलब होता है बर्थ, ठीक है, तो बर्थ से बर्थ से पहले का, एंटी मतलब बिफोर, नेट माने बर्थ, बर्थ से पहले का एंटीनेटल, बर्थ से बाद का पोस्टनेटल, ठीक है। जैसे बर्थ से पहले जो प्रेगनेंसी के टाइम में जो केयर करते हैं एंटीनेटल केयर, ऐसे क्लिनिक होते हैं जो एंटीनेटल केयर के लिए, antenatal clinic, antenatal classes भी होती हैं, ठीक है। तो बर्थ से पहले का क्या होता है? एंटीनेटल। जैसे नेट से बनता है इन्नेट, जन्मजात जो होता है उसके लिए, जो बर्थ से है इन्नेट, ठीक है। नेटिव जो वहां का लोकल, जहां पैदा हुआ है वहीं जिसका बर्थ हुआ है, स्थानीय लोकल, उसके लिए नेटिव आता है। तो नेट भी क्या है, वहां पर भी क्या है, बर्थ, ध्यान रखेंगे। तो existing before birth during pregnancy, ठीक है, प्रेगनेंसी के टाइम होने वाला, बर्थ से पहले होने वाला एंटीनेटल, सिनोनिम हो गया प्रीनेटल। एंटी नप्शल, एंटी नप्शल, नप्शल मतलब होता है वेडिंग, वेडिंग नहीं है वेडिंग है, वेडिंग शादी से पहले का, यानी अकरिंग बिफोर मैरिज। क्या है? अकरिंग बिफोर मैरिज क्या होगा? एंटी नप्शल, ठीक है। एक वर्ड आता है न्यूबाइल, ये एक ऐसी वुमेन के लिए यूज होता है जो बहुत सुंदर है, मैरिजेबल है, अब जैसे मैरिज के लायक हो गई है, ठीक है, तो वेडिंग के लिए, वेडिंग का टाइम आ गया है, मैरिज का टाइम आ गया है, बहुत सुंदर अट्रैक्टिव है, उसके लिए आता है न्यूबाइल, अच्छा वर्ड है। क्लियर? नेक्स्ट एंटीरियर, एंटीरियर मतलब पहले का, जो पहले बन रहा है, जो सामने है, ठीक है, एट और नियर द फ्रंट, और ऑपोजिट क्या हो जाएगा? पोस्टीरियर, जो बाद का है, पीछे का है, टाइम में, पोजीशन में क्या होता है? पोस्टीरियर, ठीक है। एम्ब्रियोज के लिए आता है anterior position, posterior position. Clear है स्टूडेंट्स? मजा आया? ठीक है।
एक बार रिवाइज कर लेते हैं। एंसेस्टर क्या है? जो पहले थे, जो हमारे पूर्वज हैं। एंसेस्ट्री वो जो ऑर्डर है, share a common ancestry. Ancient जो बहुत प्राचीन है, पुराना है, पहले का है। एंटी मेरिडम जो दोपहर से पहले का है, दोपहर से बाद का पोस्ट मेरिडम। एंटीमोर्टम पोस्टमार्टम का ऑपोजिट है। पोस्टमार्टम क्या होता है? मरने के बाद, और एंटीमोर्टम मरने से पहले। एंटीबेलम वॉर के पहले, बेल मतलब वॉर, क्लियर। हाँ, एंटीसीड जो पहले आए रैंक में, टाइम में, ऑर्डर में। एंटीसीडेंट नाउन हो गया। एंटीसेसर वन उस पर्सन डूअर के लिए आ गया। एंटी चैम्बर जो किसी ऑफिस, किसी रूम के पहले का, जो उस रूम में लेकर जा रहा है, लीड कर रहा है, उस रूम को क्या बोलते हैं? एंटी चैम्बर, यानी पहला, बिफोर। एंटी डेट यानी पहले हो जाना। एंटी डाइल्यूवियन जो फ्लड आई थी उससे भी पहले का है, मतलब बहुत पुराना है। एंटीनेटल जो बर्थ से पहले का है। एंटीनप्शल जो शादी से पहले का है। एंटीरियर जो पहले फ्रंट में है वो एंटीरियर और अपोजिट हो जाएगा पोस्टीरियर। AVATAR- The Word Master में मैंने दस हजार वर्ड्स को बहुत ही अच्छे तरीके से रूट वर्ड से समझाया है, ओरिजिन मिथोलॉजी से बताया है, आपको ज़रूर पढ़नी चाहिए। और जहाँ से भी आप इसको खरीद रहे हैं वहाँ फाइव स्टार रेटिंग और अच्छा सा रिव्यू लिखना है। Thank you student.